Trading Habits 39 most powerful stock market rules book summary में हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि वे कौन से रूल्स और आदतें हैं जो एक सफल ट्रेडर फॉलो करता है और एक असफल ट्रेडर इग्नोर करता है। लेखक Steve Burns and Holly Burns द्वारा लिखित Trading Habits 39 of the world's most powerful stock market rules book stock market के वे रूल्स हमारे सामने रखती है, जो ट्रेडिंग की दुनिया से सफल और असफल लोगों को अलग करते हैं। इस बुक से हम ट्रेडिंग के वे अनुभवी नियम ग्रहण करने का प्रयास करेंगे, जिससे हमारी ट्रेडिंग की मानसिकता विकसित हो सकती है। इस बुक का हर नियम उन रहस्यों, मंत्रों और आदतों को उजागर करता है जिसे सफल ट्रेडर्स फॉलो करते हैं और सफलता हासिल करते हैं। तो हमें हर नियम को अभ्यास के द्वारा अपनी ट्रेडिंग लाइफ में उपयोग करने की कोशिश करनी होगी। ट्रेडिंग आदतों की नींव। एक एक सफल ट्रेडिंग सिस्टम को या तो बिग प्रॉफिटेबल परसेंटेज में या बिग प्रॉफिट और स्मॉल लॉस के लिए बनाना चाहिए। ट्रेडिंग में हमें हर बार सही होने की ज़रूरत नहीं है, हमें बस सही को चलने देना है और गलत को काट देना है, जिससे हम सही पर बड़ा प्रॉफिट बना सकें और गलत होने पर कम लॉस में ट्रेड को छोड़ सकें, जिससे हमारी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाएगी। दो, अपना ट्रेडिंग सिस्टम फैक्ट्स के अनुसार बना होना चाहिए, न कि राय पर। प्रोफेशनल ट्रेडर अपने सिस्टम को फैक्ट्स के अनुसार बनाते हैं। वे ट्रेंड, इंडिकेटर, ब्रेकआउट, एंट्री और एग्जिट को अपने सिस्टम में प्लान करने के बाद ही ट्रेड लेते हैं। जो ट्रेडर ऐसा नहीं करता, वह रैंडमली ट्रेड करता है। तीन, कम रिस्क, हाई रिवॉर्ड और हाई प्रोबेबिलिटी वाले सेटअप की तलाश करें। एक ऐसा सिस्टम जिसका रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियोज अच्छा हो और कम रिस्क हो, इससे हमारी सफलता की उम्मीद बढ़ जाती है। हमें हमेशा रिस्क पर काम करना चाहिए, जिससे हम रिस्क को कम कर सकें और रिवॉर्ड को बढ़ा सकें। चार, कोई आपसे पूछे कि ट्रेंड क्या है, तो उसका जवाब है कि आपका टाइम फ्रेम क्या है। हर ट्रेडर को ये जानना चाहिए कि हर टाइम फ्रेम का ट्रेड पर अलग अलग प्रभाव पड़ता है, इसीलिए हर ट्रेंड को कैप्चर करने का टाइम फ्रेम अलग अलग हो सकता है। ये ट्रेडर की मानसिकता पर डिपेंड्स करता है कि वह किस टाइम फ्रेम के ट्रेंड पर काम कर सकता है। फाइव, लॉन्ग टर्म ट्रेंड देखने के लिए वीकली चार्ट प्राइस से शुरुआत करें और फिर उस ट्रेंड की दिशा में ट्रेड करने के लिए डेली और आवली चार्ट पर काम करें। यदि हम लॉन्ग टर्म ट्रेंड की दिशा में काम करना चाहते हैं या ट्रेड करना चाहते हैं तो यह जरूरी है कि हमारी ट्रेडिंग की संभावनाएं बेहतर हो। छः, किसी सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल का जितनी बार प्राइस टच करेगा, उसके टूटने की संभावना उतनी ही अधिक होगी। पुराना रेजिस्टेंस नया सपोर्ट बन सकता है और पुराना सपोर्ट नया रेजिस्टेंस बन सकता है। सेवन, मूविंग एवरेज ट्रेंड को मापने और एंट्री, एग्जिट और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का सिग्नल बना सकता है। मूविंग एवरेज हर ट्रेडिंग सिस्टम का एक पार्ट होता है। ये हमें आसानी से बता सकता है कि ट्रेंड अप ट्रेंड है या डाउन ट्रेंड, क्योंकि यह प्राइस के साथ साथ चलता है और यह भावनाओं से बेहतर परफॉर्म करता है। एक बुलिश मार्केट का कोई लॉन्ग टर्म रेजिस्टेंस नहीं होता, वैसे ही एक बेरिश मार्केट का कोई लॉन्ग टर्म सपोर्ट नहीं होता है। जो लोग बुलिश मार्केट में रेजिस्टेंस ढूंढते रहते हैं, वे अक्सर मार्केट से ट्रैप हो जाते हैं, और जो लोग बेरिश मार्केट में सपोर्ट ढूंढते रहते हैं, वे अक्सर अपना सब कुछ गंवा देते हैं।
नौ मार्केट में जितना बड़ा गैप होगा, उतनी ही अधिक संभावना होगी एक ट्रेंड को कंटिन्यू चलने की। अगर मार्केट अपनी गैप को एक घंटे के अंदर नहीं भरता है तो इसकी बहुत अधिक संभावना है कि गैप की दिशा में ही मार्केट जाएगा। अधिकतर गैप भर जाते हैं लेकिन उन्हें भरने में हफ्ते और महीने का समय लग जाता है। दस, आखिरी घंटा अक्सर यह सच्चाई बताता है कि कोई ट्रेंड वास्तव में कितना मजबूत है। स्मार्ट मनी अंतिम घंटे में अपना खेल दिखती है। अगर मार्केट स्ट्रांग होता है, इसका मतलब स्मार्ट मनी ने अभी तक ट्रेंड को छोड़ा नहीं है। जब तक मार्केट लगातार स्ट्रांग क्लोज हो रहा है, तब तक मार्केट में बने रहने के लिए अप ट्रेंड ही देखें। अपर ट्रेंड के समाप्त होने की सबसे अधिक संभावना तब होती है जब पहले सुबह की रैली हो और उसके बाद कमजोर क्लोजिंग हो। एक एक S M A two hundred day से ऊपर वह जगह है जहां बुलिश ट्रेंड होता है। S M A two hundred day से नीचे बुरी चीज़ें होती हैं, जैसे down trends, distributions, bear market crash और दिवालियापन। ये वह लाइन है जहां इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स दोनों काम करते हैं। प्राइस 200 डे को क्लोज करती है, तब निवेशक अपनी पोजीशन को छोड़ देते हैं और ट्रेडर्स शॉर्ट सेलिंग के लिए तैयार हो जाते हैं। बारह, अनेक की तुलना में कुछ को देखना बहुत आसान है। ट्रेडिंग में मजबूत बढ़त हासिल करने का सबसे अच्छा तरीका लर्न करना, टेस्ट करना, ट्रेड करना और किसी विशेष चीज़ में महारत हासिल करना है। किसी विशेष market, setup, chart pattern, trading system या स्टॉक में किसी एक्सपर्ट को हराना कठिन होता है। तेरह, ट्रेंड कभी भी एक पैसा भी लेकर नहीं आता और रिवर्सल हमेशा धीरे धीरे होता है। पहली तेज गिरावट हमेशा खरीदार ढूंढती है और पहली तेजी हमेशा सेलर ढूंढती है। ट्रेंड हमेशा सीधी दिशा में मूव नहीं करता। अगर अपर ट्रेंड है तो हायर हाई और हायर लो बनाते हुए चलता है। अगर बहुत स्ट्रॉन्ग ट्रेंड है तो फाइव डे स्मॉल रिवर्सल होता है, फिर अपनी दिशा में मार्केट मूव करने लगता है। चौदह, सफल ट्रेडिंग का अर्थ है कठिन काम को लगातार और इतनी बार करना कि वह हमारी दूसरी प्रकृति बन जाए। अगर हम बिगिनर होकर आसानी से ट्रेड में एंट्री और एग्जिट करते हैं तो हम महत्वपूर्ण एरिया को ट्रेड नहीं कर पा रहे हैं जो हमें बेहतर रिस्क टू रिवॉर्ड देगा, क्योंकि उन एरियाज को ट्रेड करने में डर शामिल होता है जो हमें ट्रेड नहीं करने देता। इसका मतलब यह नहीं है कि जहां डर लगा वहां ट्रेड ले लिया। पंद्रह, सबसे अच्छे ट्रेड लगभग तुरंत काम करते हैं। जिस ट्रेड का एंट्री लेवल सही होता है उसका स्टॉप लॉस और पोजीशन साइज भी बेहतर होती है। इस प्रकार के ट्रेड में प्रॉफिट को मैनेज करना जरूरी होता है, इसलिए हमें ट्रेलिंग स्टॉप लॉस और एग्जिट एरिया को पहले से प्लान कर लेना चाहिए। भावनाओं में बहना। सोलह, इच्छाधारी सोच को खत्म कर देना चाहिए। इच्छा ट्रेडिंग का कोई रूल या नियम नहीं है जो हमें ट्रेडिंग से पैसा बना कर दे। वह ज़्यादा पाने की इच्छा ही है जो एक ट्रेडर को बड़ी पोजीशन साइज लेने को मजबूर करती है और ट्रेडिंग अकाउंट साफ करवा देती है। लेकिन ये भी सच है कि वह स्ट्रॉन्ग इच्छा ही है जो ट्रेडर को ट्रेडिंग में गलतियों से सीखने और बने रहने में मदद करती है। सत्रह, स्पष्ट चीज़ों को नज़रअंदाज करके और अनएक्सपेक्टेड पर दांव लगाकर पैसा कमाया जाता है। ट्रेडिंग में हम जो सोच रहे हैं, हो सकता है कि वह पहले ही हो चुका हो, क्योंकि स्मार्ट मनी उन चीज़ों पर पहले ही एक्शन ले चुकी होती है और वह अपना प्रॉफिट लॉक करके या एग्जिट की तैयारी में होती है।
जब बिगिनर्स मार्केट में आते हैं और स्मार्ट मनी आउट हो जाती है, इस प्रकार वे ट्रैप में फंस जाते हैं। अठारह एक हारने वाले ट्रेड में हमें पैसे देने पड़ते हैं, लेकिन एक हारने वाले ट्रेड को दूर तक चलने देने से हम अपनी हिम्मत खो सकते हैं। अपनी कैपिटल के लिए अपने हारने वाले ट्रेड को काटना जरूरी है। एक हारने वाले ट्रेड को प्रतिदिन इस उम्मीद के साथ चलाना कि यह फिर से हमारी दिशा में आ जाएगा। ये फाइनेंशियल और इमोशनल रूप से बहुत बड़ा खर्च होता है। 19 कभी भी ट्रेडिंग पोजीशन की साइज इतनी बड़ी न करें कि हमारी भावनाएँ ट्रेडिंग प्लान पर हावी हो जाएँ। हम अपनी कैपिटल के अनुसार अपनी पोजीशन को बढ़ाते रहते हैं, लेकिन ज़्यादा की चाह में हम पोजीशन इतनी बढ़ा देते हैं कि हम मानसिक रूप से उसे मैनेज नहीं कर पाते हैं। इसलिए जब भी हमें ट्रेडिंग करते समय स्ट्रेस महसूस हो तब अपनी पोजीशन को कम कर ले। 20 मार्केट में प्लान के साथ ट्रेड करें, न कि पैसे होने और कमाने की सोच से। ट्रेडिंग में एंट्री इसलिए ना ले कि हमारे पास पैसा है, सिस्टम जब एंट्री देता है तब ट्रेड किया जाता है। और ट्रेड को इसलिए कट न करे कि सौ रुपये लॉस कर दिए या पूरा अकाउंट लॉस होने तक रिस्क ले सकते हैं। स्टॉप लॉस हिट होने या टारगेट हिट होने पर एग्जिट करना होता है। 21 जब करने को कुछ ना हो तो कुछ न करें। अधिकतर ट्रेडर्स मार्केट से इसीलिए पैसा गंवाते हैं क्योंकि वे ट्रेडिंग सिग्नल का इंतजार नहीं कर पाते। प्रोफेशनल ट्रेडर अपनी भावनाओं से ज़्यादा अपने ट्रेडिंग प्लान पर विश्वास करते हैं, इसीलिए जब तक उसका प्लान उन्हें ट्रेड नहीं देता तब तक वे ट्रेड नहीं करते हैं। 22 जो हो रहा है उस पर ध्यान दें, उस पर नहीं जो हम सोचते हैं कि होने वाला है। कभी कभी हम मार्केट का भविष्य बताने की कोशिश करते हैं, उस समय हम ये भूल जाते हैं कोई किसी का भविष्य नहीं बता सकता। मार्केट का अनुमान लगाने से गलतियों को सुधारने, संभावनाओं को बढ़ाने और लर्निंग को चालू रखने की संभावना को कम कर देते हैं। तेईस ऐसा सिस्टम विकसित करें जो कुछ समय काम न करने पर भी हमें अधिक नुकसान न दे, वरना हम उसे ड्रॉडाउन के दौरान छोड़ देंगे। एक ऐसे सिस्टम पर ट्रेडिंग करें जिसके सभी पहलुओं को हम जानते हैं। इस प्रकार जब हम बाजार में कठिन समय का सामना करें तो हमें अपने सिस्टम को न छोड़ना पड़े। अपने सिस्टम की कमजोरियों से सीखने और उन पर काम करने से हम अलग अलग प्रकार के मार्केट का सामना कर सकते हैं। 24 लचीले रहें और मार्केट के ट्रेंड के साथ चलें। जिद, अहम और भावनाएँ एंट्री और एग्जिट के सबसे खराब संकेत होते हैं। अधिकांश ट्रेडर्स अपनी भावनाओं में बहकर ट्रेड लेते हैं, ये जानते हुए कि भावनाओं में बहकर केवल अपना नुकसान ही करेंगे। एक ट्रेडर जब तक खुद को ट्रेडिंग से अलग करके अपने सिस्टम के अनुसार ट्रेड नहीं लेता, तब तक वह मार्केट में लॉन्ग टर्म तक पैसा नहीं बना सकता है। इसीलिए एक ट्रेडर को अच्छे ट्रेडिंग सिग्नल पर ट्रेड लेने के लिए इंतजार करना चाहिए और अपनी भावनाओं को दरवाजे से बाहर रखना चाहिए। 25 एक ट्रेडर केवल तभी सफल हो सकता है जब उसे एक ट्रेडर के रूप में खुद पर विश्वास हो, एक विजेता के रूप में अपने ट्रेडिंग सिस्टम पर विश्वास हो और उसे पता हो कि वह डिसिप्लिन में रहेगा। ट्रेडिंग विश्वास विकसित करने के लिए हमें प्रतिदिन अपना होमवर्क करना और अपने सिस्टम को डिसिप्लिन के साथ प्रतिदिन फॉलो करना होगा। विश्वास ट्रेडिंग में सही चीज़ों को करने की हिम्मत देता है और साथ ही गलत चीज़ों को अवॉइड करने में भी मदद करता है। 26 ट्रेडिंग वर्षों में मैंने एक बात सीखी है कि संकट इक्वल्स अवसर। जब सब बेच रहे होते हैं तब हम शॉर्ट सेलिंग करके पैसा बना सकते हैं और जब सब खरीद रहे हो तब हम भी अच्छे शेयर्स को खरीद कर पैसा बना सकते हैं।
एक ट्रेडर के लिए दोनों साइड पैसा बनता है, लेकिन मार्केट गिरता है तो बहुत तेज़ी से और उठता है तो धीरे धीरे। इसलिए संकट को एक अवसर बनाकर हम अधिक पैसा बना सकते हैं। सत्ताईस बुरी खबरों पर ऊपर जाना या अच्छी खबरों पर नीचे जाना मार्केट के सबसे मज़बूत संकेतों में से एक है। न्यूज़ किस प्रकार की है और मार्केट उस पर किस प्रकार की प्रतिक्रिया देता है, इस बात पर डिपेंड करता है कि मार्केट का ट्रेंड लगातार चलता रहेगा या चेंज होगा। इस बात का ध्यान रखें कि न्यूज़ कोई सिग्नल नहीं है ट्रेड लेने का, न्यूज़ हमें बताती है कि यह घटना घटी है। प्राइस एक्शन को देखकर यह अंदाज़ा लगाया जाता है कि मार्केट ने कैसा रिएक्शन दे दिया या देने वाला है। प्रॉफिटेबिलिटी का रहस्य। 28 लॉस को मैनेज करें और लाभ को बढ़ाएँ। ट्रेडिंग प्रॉफिट को बढ़ाने में चार चीज़ें मायने रखती है: small profit, big profit, small loss और ब्रेक इवन। अगर हम अपने बिग लॉस को मैनेज नहीं करते हैं तो हम हमारी महीने की कमाई एक दिन में बर्बाद कर सकते हैं। इसलिए स्टॉप लॉस और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का सही से उपयोग करना सीखें। उनतीस लंबे समय तक ट्रेडिंग में सफलता पाने में टेक्निकल सिस्टम में शामिल मनी मैनेजमेंट से बहुत कुछ लेना देना होता है। एक ट्रेडर के रूप में हम अपनी ट्रेडिंग कैपिटल के साथ क्या करते हैं, यही हमारी ट्रेडिंग सफलता को बताता है। क्योंकि ट्रेडिंग में 50 प्रतिशत गंवाने पर उसे पाने के लिए हमें 100 प्रतिशत रिटर्न की आवश्यकता होगी। इसलिए हमें सिस्टम को कम विनिंग परसेंट के साथ बिग विन और हाई विनिंग परसेंट से साथ स्मॉल विन बनाना चाहिए ताकि ट्रेडिंग से सफलता प्राप्त कर सके। तीस रिस्क मैनेजमेंट में अनुशासित रहें और मार्केट व्यवहार को समझने में लचीले रहें। स्टॉप लॉस एक बार हिट होने के बाद ना ही थोड़ा ज़्यादा थोड़ा कम करना, ना ही सोच विचार करना और ना ही इंतजार करना, हमें तुरंत अपने स्टॉप लॉस को लेते हुए ट्रेड को छोड़ देना है। क्योंकि हम स्टॉप लॉस की जितनी परवाह करेंगे वह भी हमारी कैपिटल की उतनी ही परवाह करेगा। इकतीस पोजीशन साइज किसी ट्रेड के सेटअप की क्वालिटी से संबंधित होती है। सफल ट्रेडर्स के पास एक रेयर ट्रेडिंग सेटअप होता है जो कभी कभी ही ट्रेड देता है, जिसकी सफलता की संभावना बाकी ट्रेड से बेहतर होती है। इन ट्रेड पर पोजीशन साइज को नॉर्मल ट्रेड से बढ़ाकर ट्रेड किया जाता है। इस प्रकार हम ट्रेड के अनुसार अपनी पोजीशन साइजिंग को बढ़ा और घटा सकते हैं। बत्तीस किसी भी एक ट्रेड पर अपनी पूरी ट्रेडिंग कैपिटल का एक प्रतिशत से अधिक न खोएं। हम हमेशा कोशिश करते हैं कि रिस्क को कम किया जाए और मार्केट में टिके रहने की संभावना बढ़ाई जाए। प्रत्येक ट्रेड में एक प्रतिशत रिस्क हमें लगातार ड्रॉडाउन से होने वाले लॉस को कम करता है और सफल ट्रेडर इस रूल को अभ्यास के द्वारा अपने सिस्टम में शामिल करने की कोशिश करता है। तैंतीस सबसे पहले सही स्टॉप लॉस लेवल ढूंढें जो हमें दिखाएगा कि हम किसी ट्रेड के बारे में गलत हैं, फिर उस प्राइस लेवल के आधार पर अपनी पोजीशन साइज निर्धारित करें। स्टॉप लॉस सेट करते समय सपोर्ट और रेजिस्टेंस का भी ध्यान रखें, क्योंकि ट्रेड को काम करने के लिए एक सही स्टॉप लॉस होना जरूरी है, जिससे ट्रेड को काम करने से पहले ना ही हमारा स्टॉप लॉस हिट हो और ना ही हम ज़्यादा बड़ा लॉस ले। चौंतीस अपने सबसे खराब दिन पर कभी भी अपनी पूरी ट्रेडिंग कैपिटल का तीन प्रतिशत से अधिक न खोएं। हम अपनी ट्रेडिंग कैपिटल को जितना बचा सकते हैं और प्रॉफिट को जितना उपयोग कर सकते हैं, उससे ही हमारी ट्रेडिंग सफलता बढ़ती है। अगर हम दिन में दो ट्रेड लॉस होने के बाद तीसरा ट्रेड नहीं लेते हैं तो हमारी ट्रेडिंग कैपिटल बचने की संभावना ज़्यादा हो जाती है। पैंतीस जब मैं खराब ट्रेड कर रहा होता हूं तो मैं अपनी पोजीशन साइज को कम करता रहता हूं।
इस तरह, जब मेरी ट्रेडिंग सबसे खराब होगी तब मैं अपनी सबसे छोटी पोजीशन साइज़ में ट्रेडिंग करूँगा। छत्तीस हारने वाले अपने हारने वाले ट्रेड को एवरेज करते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एक ट्रेडर यह स्वीकार नहीं कर पाता है कि वह गलत है और वह आशा करता है, ये ट्रेड दोबारा से उसकी दिशा में जाएगा। ये कभी कभी हो भी जाता है, जिसके कारण ट्रेडर को विश्वास होता है कि ऐसा हमेशा होता है। इसीलिए अपने अनुभव से सीखिए, हारने वाले ट्रेड को छोड़िए और अगले ट्रेड का इंतजार कीजिए। सैंतीस कभी भी पेपर या स्क्रीन पर दिखने वाले प्रॉफिट को वास्तविक हानि में बदलने की अनुमति न दें। हम सभी जानते हैं कि प्रॉफिट एंट्री पर नहीं, एग्जिट पर बनता है। इसीलिए जब मार्केट हमारी दिशा में चलना शुरू कर देता है तो हमें ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लेवल भी ढूंढते हुए चलना है, ताकि जो प्रॉफिट हमें दिख रहा है वह पूरी तरह चला ना जाए। इसीलिए एग्जिट स्ट्रैटेजी सफल ट्रेडिंग के लिए जरूरी है। अड़तीस मार्केट के उतार चढ़ाव की प्रकृति को समझें और वॉलेटिलिटी विक्स के कारण बढ़े हुए रिस्क के लिए अपनी पोजीशन साइज को मैनेज करें। हम जिस स्टॉक और इंडेक्स में ट्रेड कर रहे हैं, उसका दिन का उतार चढ़ाव हमें पता होना चाहिए, जिससे हम अपनी पोजीशन साइज को मैनेज कर सकें। उनतालीस अपने स्टॉप लॉस को शोर की सीमा से बाहर रखें ताकि जब हम गलत हों तो ही हमारा स्टॉप लॉस हिट हो। स्टॉप लॉस इसलिए नहीं लगाया जाता कि हमारा अधिक लॉस ना हो। स्टॉप लॉस इसीलिए लगाया जाता है ताकि हमने जो सोचा था वह नहीं हुआ और मार्केट उसकी दूसरी दिशा में चला गया। अब इस ट्रेड को छोड़ने के लिए स्टॉप लॉस लगाया जाता है। निष्कर्ष, हमें ये याद रखना चाहिए कि यह उनतालीस रूल्स है जो केवल पढ़ने या याद रखने से हमारी ट्रेडिंग लाइफ को बेहतर नहीं कर सकते। इन्हें अभ्यास के द्वारा अपनी ट्रेडिंग लाइफ में लागू करने की कोशिश करते रहना है।